परिचय। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है क्रिश। मैं चॉकलेट खरीदना चाहता हूं। इसके लिए मुझे दुकानदार को पैसे देना पड़ेगा। बिना धन के वो हमें कुछ नहीं देगा। आप जानते हैं धन क्या होता है? चलिए मैं आपको धन के बारे में बताता हूं। आओ सीखें। नोटों और सिक्कों की पहचान के साथ-साथ उसमें अंतर करना, 20 और 50 रुपए के नोटों के अलग-अलग मेल बनाना, बचत के बारे में जानना, पैसों को जोड़ना और घटाना, नोटों और सिक्कों के सही मेल को समझना। धन का इस्तेमाल। हमें जिंदगी में हर काम के लिए धन चाहिए। हमें घर, टेलीविजन, कंप्यूटर, कपड़े, घर का सामान, स्टेशनरी और बहुत सी चीजें खरीदने के लिए धन चाहिए। रुपए और पैसा। जब हम बाजार जाते हैं तो कभी-कभी दुकानदार हमें रुपए और पैसे में कीमत बताता है। चलिए मैं आपको बताता हूं कि दुकानदार द्वारा बताए गए दाम को रुपए और पैसे में कैसे लिखें। एक रुपए को ऐसे लिखा जाता है, पांच रुपए को ऐसे लिखा जाता है, सात रुपए और पचास पैसे को ऐसे लिखा जाता है। इस बारबी डॉल को देखिए, इसके लेबल पर इसका दाम लिखा है। इसका दाम है पिचानवे रुपए पचास पैसे। आइए अब पैसे के सिक्कों के बारे में जानें। ये है बीस पैसे का सिक्का, ये है पचास पैसे का सिक्का। आइए अब रुपए के सिक्कों के बारे में जानें। ये है एक रुपए का सिक्का, ये है दो रुपए का सिक्का, ये है पांच रुपए का सिक्का, ये है दस रुपए का सिक्का। आइए अब रुपए के नोट के बारे में जानें। ये है एक रुपए का नोट, ये है दो रुपए का नोट, ये है पांच रुपए का नोट, ये है दस रुपए का नोट, ये है बीस रुपए का नोट, ये है पचास रुपए का नोट, ये है सौ रुपए का नोट, ये है पांच सौ रुपए का नोट, ये है हजार रुपए का नोट। दो जोड़ों या युग्मों की तुलना करना। ये बीस रुपए का नोट है। बीस रुपए का नोट पांच रुपए के चार नोटों के मूल्य के बराबर होता है। बीस रुपए का एक नोट दस रुपए के दो नोटों के मूल्य के बराबर होता है। बीस रुपए का कोई एक नोट दस रुपए के एक नोट और पांच रुपए के दो नोटों के मूल्य के बराबर होता है।
पचास रुपए बनाना। इसी तरह पचास रुपए का कोई नोट दस रुपए के पांच नोटों के मूल्य के बराबर होता है। पचास रुपए का कोई नोट बीस रुपए के एक नोट और दस रुपए के तीन नोटों के मूल्य के बराबर होता है। पचास रुपए का एक नोट बीस रुपए के दो नोटों और दस रुपए के एक नोट के मूल्य के बराबर होता है। मेरी बचत। रिमी के पिता ने उसे दस रुपए दिए। उसने दो रुपए पेंसिल खरीदने पर खर्च किए और बाकी पैसे एक पिगी बैंक में जमा कर दिए। हम पिगी बैंक में जो पैसा रखते हैं उसे बचत कहा जाता है। पैसे को मानसिक तौर पर जोड़ना और घटाना। आओ अब ये सीखें कि पैसों का योग कैसे किया जाता है। अगर मेरे पास पांच रुपए वाले तीन सिक्के हैं तो क्या आप बता सकते हैं कि मेरे पास कुल कितने रुपए हैं? पांच जमा पांच जमा पांच का योग करो तो होगा पंद्रह रुपए। अब अगर मेरे पास पचास पैसे के तीन सिक्के और दो रुपए का एक सिक्का हो तो इसका योग हो जाएगा तीन रुपए पचास पैसे। पैसे को जोड़ना और घटाना। आइए ये जानें कि पच्चीस रुपए पचास पैसे और बीस रुपए पच्चीस पैसे को कैसे जोड़ें। पहला कदम, पैसे के कॉलम में पैसे रखकर जोड़ें। पचास जमा पच्चीस बराबर पिचहत्तर पैसे। अब पिचहत्तर को पैसे वाले कॉलम के नीचे लिखिए। दूसरा कदम, रुपए वाले कॉलम में मौजूद संख्याओं को जोड़िए। पच्चीस जमा बीस बराबर पैंतालीस रुपए। पैंतालीस को रुपए वाले कॉलम के नीचे लिखिए। आइए अब दूसरे उदाहरण को हल करते हैं। दस रुपए पचास पैसे और पंद्रह रुपए पचास पैसे का योग क्या होगा? पहला कदम, संख्याओं को सही कॉलम में लिखिए। पैसे वाले कॉलम में संख्याओं को जोड़ें। पचास जमा पचास बराबर सौ पैसे। लेकिन हम जानते हैं कि सौ पैसे एक रुपए के बराबर होते हैं, इसलिए हम पैसे वाले कॉलम के नीचे दो जीरो लिखेंगे और एक को रुपयों की तरफ ले जाएंगे। दूसरा कदम, रुपए वाले कॉलम में संख्याएं लिखिए। एक जमा दस जमा पंद्रह बराबर छब्बीस रुपए। रुपए वाले कॉलम के नीचे छब्बीस लिखें। आइए अब पैसे को घटाना सीखें। चालीस रुपए पिछहत्तर पैसे में से दस रुपए पच्चीस पैसे घटाइए। पहला कदम, पैसे वाले कॉलम में संख्याओं को घटाएं।
पिचहत्तर घटा पच्चीस बराबर पचास। अब पचास को पैसे वाले कॉलम के नीचे लिखें। दूसरा कदम, संख्याओं को रुपए वाले कॉलम में घटाएँ। चालीस घटा दस बराबर तीस। तीस को रुपए वाले कॉलम के नीचे लिखें। सही मेल। आइए नोटों और सिक्कों के सही मेल के बारे में जानें। पाँच रुपए का एक नोट एक रुपए के पाँच सिक्कों के योग के बराबर होता है। पाँच रुपए का एक नोट दो रुपए के एक नोट और एक रुपए के तीन सिक्कों के योग के बराबर भी होता है। इसी तरह पाँच रुपए का एक नोट दो रुपए के दो नोटों और एक रुपए के एक सिक्के के योग के बराबर होता है। ये सभी सही मेल हैं। इसी तरह हम दस, बीस, पचास, सौ, पाँच सौ, हजार के नोटों के सही मेल बना सकते हैं। हमने क्या चर्चा की? धन रुपए के नोटों और सिक्कों की शक्ल में होता है। हम पैसे का योग कर सकते हैं और उसे घटा सकते हैं। अगर हम कम पैसों को आपस में जोड़ें तो उससे ज़्यादा पैसे बन जाते हैं। पैसे बचाना एक अच्छी आदत है। हम पैसे बचाने के लिए घर में एक पिगी बैंक का इस्तेमाल करते हैं।